हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड करते हैं 100% free of cost high quality educational videos of K twelve CBSE board English medium. इसी के साथ हमारा एक अलग चैनल है हिंदी मीडियम के लिए, which is Magnet Brains Hindi medium, जहां हम क्लास 6 से क्लास 12 हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स जो अपना मैथ साइंस सब कुछ पढ़ना चाहते हैं, जो यूपी एमपी बिहार राजस्थान और दिल्ली बोर्ड के बच्चे हैं, उनको हम वहां free of cost high quality education provide कराते हैं। नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट कर सकते हो। वेबसाइट है W W W dot Magnet Brains dot com. This side Zeeshan, your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के सेशन में। आज बेटा अपन शुरू करेंगे permutation and combination chapter number अपना 6 है, class 11th की मैथमेटिक्स के most important question number 1 to 5। पांच क्वेश्चन यहां करेंगे, पांच क्वेश्चन नेक्स्ट पार्ट में करेंगे और बढ़िया तरीके से सर इसको खत्म करेंगे। तो पढ़ो बेटा क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। 8 चेयर्स are numbered 1 to 5। हमारे पास 8 चेयर्स हैं सर, यहां 8 चेयर्स लिख लेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 चेयर्स हैं सर, सब पे नंबर डले हुए हैं, ठीक है, है ना। नंबर भी डाल देते हैं, चलो sir, number 1, number 2, number 3, जैसा वो बोल रहे हैं अपन वैसे ही करेंगे। Number 4, number 5, number 6 and number 7 and last but not the least number 8। <clears throat> Done sir. 2 women and 3 man wish to occupy 1 chair each. भैया 2 वुमेन, ठीक है, एंड 3 मैन, ठीक है, ठीक है, टोटल 5 लोगों को यहां 8 चेयर्स पे बैठना है, कोई से भी, भी कोई भी बैठ सकता है, ठीक है। First the women choose the chair from amongst the chair 1 to 4। First the women choose, भैया कितनी वुमेन है? 2। पहले फीमेल्स को, वुमेन को एक मौका दिया गया कि 1 से लेकर 4 तक में कोई भी चेयर आप चूज कर लो। ध्यान से सुनना बेटा मेरी बात। जी सर, मैंने कहा पहले वुमेन को मौका दिया गया 1 2 3 4, 1 2 4 में कोई भी चेयर चूज कर लो। मेरी बात ध्यान से सुनना। जी सर, वुमेन को 4 चॉइसेस दी, टोटल कितनी जगह है? 4 चॉइसेस है। कितनी वुमेन है? 2 वुमेन है, तो हमने 2 लिखा सर। हमने क्या लिखा? 2। 4 वुमेन है, सॉरी 4 सीट्स है, उसमें से 2 वुमेन कहीं भी बैठ सकती। अरेंजमेंट की बात हो रही है यहां, कॉम्बिनेशन नहीं लग रहा है, अरेंजमेंट लग रहा है, ठीक है। अरेंजमेंट मतलब परम्यूटेशन। तो सर 4 वुमेन में से 2 सीट्स, 4 वुमेन में से, ध्यान से सुनो जी सर, और सॉरी 4 वुमेन कह रहा हूं, 4 सीट्स में से 2 सीट्स ऑक्यूपाई होंगी क्योंकि 2 वुमेन है, ठीक है सर, क्लियर है? हाँ सर। उसके बाद भाई ये तो हो जाएगा किसका, ये हो जाएगा बेटा 2 वुमेन को 4 सीट में से कोई भी सीट पर बैठने के लिए बोल दिया गया है, समझ गए? 4 सीट्स हैं जी सर, चारों सीट्स में से किसी भी 2 सीट्स पर 2 वुमेन बैठ सकती है, तो फोर पी टू, 4 सीट्स में से 2 वुमेन को बैठना है, मतलब 4 सीट्स हैं, 2 ऑक्यूपाई होंगी, फोर पी टू। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर क्लियर है, ठीक है, डन। अब बात करते हैं मैन की, भैया कितने मैन है? थ्री, थ्री मैन है, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर। अब इन्होंने ये कहा First the women choose the chair from, ठीक है, then man select from the remaining chairs. अरे भैया इन टोटल आठ चेयर्स में से दो तो भर गई, दो तो भर गई ना, दो वुमेन तो बैठ गई होंगी, कितनी बची? आठ में से दो गई सर छह। छह चेयर्स पे कितने मैन बैठने? तीन मैन। तो सर छह चेयर्स पे तीन मैन बैठने, यानी सिक्स पी थ्री। समझ आ रही है बात? छह चेयर्स पे तीन मैन बैठने, कोई भी भाई रिमेनिंग वाली बात हो रही है ना। अब ये भी होना ये भी होना, इसका मतलब सर जी हमें बीच में प्लस लगाना पड़ेगा। प्लस लगाना है, बताओ यार, प्लस लगाना है? नहीं सर, हमें यहां बीच में मल्टीप्लाई लगाना पड़ेगा, क्योंकि दोनों बैठेंगे भैया, दो वुमेन और तीन मैन दोनों बैठेंगे तो मल्टीप्लाई होगा। बात समझ में आ रही है सर? मैं फिर बता दे रहा हूं, सुन लो गौर से। इन्होंने कहा शुरू शुरू में कि भैया सबसे पहले चार सीट्स जो है ना, one two three four number वाली, इन पे बैठने का हक अधिकार दो वुमेन का है। तो हमने गिनी एक दो तीन चार, हाँ यार चार सीट्स हैं, टोटल सीट्स हैं चार, उसमें से दो वुमेन भरेंगी तो दो नीचे लिख दिया बेटा, परम्यूटेशन की बात हो रही है, फोर पी टू आ गया। रिमेनिंग चेयर्स पे बाकी मैन बैठ जाएंगे। रिमेनिंग चेयर्स भैया पूरी टोटल आठ में से दो चेयर्स भर गई होंगी, हाँ सर, तो कितनी बची? छह। इसका मतलब सर अब टोटल सिक्स हैं, अब टोटल सिक्स हैं, कितने मैन के लिए बेटा? तीन मैन के लिए, तो सिक्स पी थ्री हो गई। दोनों ये, ये फीमेल के लिए ये मेल के लिए, भाई दोनों की बात करनी है तो मल्टीप्लाई कर दो। क्लियर है? हाँ सर, चलो बस अब सॉल्व कर लो, अब तो बचे ही क्या है सर, अब तो बचे ही क्या है, टू फोर पी टू, ठीक है। अब आपको एनपीआर का फॉर्मूला पता ही होगा बेटा, एनपीआर का फॉर्मूला क्या होता है? N factorial upon N minus R factorial. यहां पर भी यही करना है बेटा, NPR, N factorial upon N minus R factorial into NPR, N factorial upon N minus R factorial. Done है? हाँ सर डन है। चलो शुरू करते हैं। फोर अपॉन टू फैक्टोरियल बेटा, ये four factorial upon two factorial into ये हो जाएगा six factorial upon three factorial, six factorial upon three factorial, ठीक है। फोर फैक्टोरियल को हम लिख सकते हैं four into three factorial upon two factorial into six factorial को हम लिख सकते हैं six into five into four into three into two factorial upon three factorial. काटा पीटी कर दो बेटा, देखो थ्री फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल गया, टू फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल गया, व्हाट इज रिमेनिंग सर? ये बचा सिक्स फाइव जा थर्टी, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा thirty six, six thirty into four, four into six thirty, answer क्या आएगा बेटा? फोर सिक्स जा twenty four, twenty five, two five two zero. This is our answer. जल्दी से देख लो, we are done with this question number one.
कैलकुलेशन एक बार मैं चेक कर लूं, मुझे कुछ ऐसा लग रहा है कि कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ हुई है, रुक जाओ एक सेकेंड। 2520 आ रहा था ना, देखें अब फिर से 2520 आ रहा है क्या। 4 फैक्टोरियल को लिखो 4 इंटू थ्री इंटू टू फैक्टोरियल, और नीचे अपना 2 फैक्टोरियल है ही, तो 2 से 2 कट जाएगा। 6 फैक्टोरियल को लिखो बेटा 6 into five into four into three factorial, ठीक है, अपॉन में 3 फैक्टोरियल है वो कट जाएगा। तो सर जी यहाँ 2 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल गया, 3 फैक्टोरियल 3 फैक्टोरियल गया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व इंटू फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी। हाँ गड़बड़ हो ही रही थी। आंसर आ रहा है 1440, 12 का स्क्वायर 144 और 0, ये आंसर आ गया। We are done with question number 1। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। तो सर ये रहा क्वेश्चन नंबर 2, जल्दी से पढ़ेंगे बेटा। If the letters of the word Rachit are arranged in all possible ways as listed in the dictionary, then what is the rank of the word Rachit? देखो रचित नाम में जो लेटर्स आ रहे हैं उनमें अगर देखो जैसे मैंने आपको 3 लेटर्स दिए, P A T pat, for example मैंने आपको 3 लेटर्स दिए, ठीक है। अब मैंने कहा बेटा इनसे 3 लेटर से आप जितनी भी स्पेलिंग्स बना सकते हो, मीनिंग वाली, नॉन मीनिंग वाली, बस रिपीट मत करना, तीन, तीन लेटर के शब्द बनाना, और आप 3 लेटर के शब्द बनाओ और उनको अल्फाबेटिकल अरेंज करो। तो सबसे पहले बेटा अपन इन तीनों को अल्फाबेटिकली अरेंज करेंगे। सबसे पहले सर ए आएगा, फिर सर पी आएगा और फिर लास्ट में अल्फाबेट के अकॉर्डिंग टी आएगा, ठीक है, डन सर। तो सबसे पहली स्पेलिंग हो गई एपीटी, दूसरी स्पेलिंग हो जाएगी सर एटीपी, टीपी, है ना। फिर तीसरी स्पेलिंग हो जाएगी बेटा ए से दोनों शुरू हुए पी, पीएटी, ये डिक्शनरी के हिसाब से पीएटी, फिर पी, फिर सर पीटीए, पीटीए, फिर सर 5, फिर अब टी से शुरू होगी टीएपी, है ना, और सिक्स्थ होगी टीपीए, टीपीए। ये मैंने डिक्शनरी के हिसाब से लिखी कि सर डिक्शनरी के हिसाब से रैंकिंग कि भैया सबसे पहले जो है ये ए वन आएगा फर्स्ट पोजीशन पे, फिर sir P Q R S T, फिर सेकंड पे पी आएगा अल्फाबेटिक ऑर्डर में, और अल्फाबेटिकल ऑर्डर में टी थर्ड नंबर पे आएगा। समझ रहे हो ना। तो सबसे पहले देखो 1 2 3, 1 2 3 एपीटी, सबसे पहले एपीटी, फिर 1 की जगह 1, फिर 3 2, फिर 3 2 टीपी। तो ये होता है अल्फाबेटिकल अरेंजमेंट। ऐसे ही बेटा हमें क्या करना है, यहां एक स्पेलिंग दी गई है रचित, और रचित के सबसे पहले लेटर्स में देखते हैं कौन पहले आएगा और कौन बाद में। तो सबसे पहले देखो बेटा रचित में हमें ए सबसे पहले दिख रहा है तो ए आएगा, ठीक है सर। फिर बेटा सी दिख रहा है, सी आएगा, ठीक है, ठीक है, सी A B C D E F G H H ठीक है एच आएगा एच है एच आई हाँ आई है I J K L M N O P Q R S T फिर आर आएगा और फिर टी आएगा। ठीक है, ये है हमारा alphabetical arrangement of the letters in the word Rachit. Rachit वाले शब्द में जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर है, वो कुछ इस प्रकार आएँगे A B C D F G H I J K L M N O P Q R S T यहाँ तक। ठीक है डन सर अब क्या करें, ध्यान से सुनिएगा। इन्होंने कहा, अब ध्यान से सुनना बेटा, मुझे बताओ ए से शुरू होने वाली कितनी स्पेलिंग्स होंगी? ए से शुरू होने वाली कितनी स्पेलिंग्स होंगी? सर हमें टोटल कितने लेटर्स लेना है? हमें छह लेटर्स लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। अब मैंने कहा कि भैया यहाँ तो ए आएगा, अब बताओ आप बाकी में कितने कितने आ सकते हैं? मतलब नंबर ऑफ कलेक्शंस या नंबर ऑफ कलेक्शंस नहीं, सॉरी, नंबर ऑफ permutations या नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स जो ए से स्पेलिंग्स या वर्ड्स बन सकती हैं। तो सर ए तो ये फिक्स हो गया, हाँ सर, अब कितने बचे? एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच लेटर्स बचे। सर इस पोजीशन पे पांच में से कोई भी आ सकता है, यानी कि ये पांच में से कुछ भी आ सकता है। सर यहां पांच, ध्यान से सुनना, यहां जब पांच, यहां जब पांच में से इन पांच लेटर्स में से कोई यहां आ जाएगा तो बचेंगे चार, तो यहां चार लेटर्स का ऑप्शन है, चार में से कोई भी यहां रख सकते। अब चार में से जब किसी एक को यहां रख देंगे तो बचेंगे तीन, यानी यहां मैं थ्री रख सकता हूं, थ्री में से कोई भी एक रख सकता हूं, थ्री चॉइसेस। और बेटा यहां पर जब थ्री चॉइसेस में से एक कुछ रख दिया जाएगा तो बचेंगे दो। इस पोजीशन पे दो चॉइसेस हैं और इस पोजीशन पे बेटा सिर्फ एक लेटर बचेगा रखने के लिए, तो यहां सिर्फ और सिर्फ एक लेटर रखा जाएगा। सारे भरना है तो हमें बीच में लगाना पड़ेगा सबके multiply, five four into three into two into one, that is five factorial, यानी बेटा ये आएगा I guess one twenty. क्या आएगा दोस्त? वन ट्वेंटी, यानी वन ट्वेंटी वर्ड्स आएंगे, वन ट्वेंटी वर्ड्स आएंगे starting with, starting S T A R T I N G, starting with A. A से शुरू होने वाले कितने वर्ड्स होंगे बेटा? वन ट्वेंटी। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, अरे नहीं यार सिक्स टू ज़ा, सही तो है, वन ट्वेंटी आएगा, ठीक है। ऐसे ही बच्चों अगर मैं आपसे कहूं कि बेटा अब ए हो गया, अब सी से स्टार्ट होने वाले कितने नंबर्स होंगे? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह लेटर्स की बात हो रही है बेटा। कौन फिक्स हो गया इस बार? इस बारी सर, इस बारी जो फर्स्ट प्लेस पर फिक्स है वो सी है, क्योंकि अब सेकंड जो नंबर, सेकंड जो लेटर यूज होगा फर्स्ट वाली जगह पर सी के, यानी कि ए के सारी स्पेलिंग्स खत्म हो जाएंगी तो सी से शुरू होने वाली स्पेलिंग्स शुरू हो जाएंगी। ठीक है सर, सी तो फिक्स हो गया। अगर सी फिक्स हो गया तो कितने बचे? एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच बचे sir. A H I R T, इनमें से कुछ भी लिख सकते हैं यहां, मतलब पहली वाली जगह पर हम कुछ भी पांचों में से कोई भी लेटर लिख सकते हैं, इसके पास फाइव चॉइसेस है। जब फाइव में से कोई एक यहाँ लिख दिया जाएगा तो बचेंगे चार, सेकंड वाले के पास चार चॉइसेस हैं। कितनी चॉइसेस हैं बेटा? चार चॉइसेस हैं। चार में से कोई एक यहाँ लिख दिया जाएगा लेटर तो बचेंगे तीन, तो इसके पास बेटा तीन चॉइसेस हैं, यानी तीन लेटर्स में से कोई भी एक लेटर यहाँ लिखा जा सकता है। तीन में से जब यहाँ कोई लिख दिया जाएगा तो बचेंगे दो, तो बेटा यहाँ पर रखने के लिए दो लेटर्स हैं हमारे पास, तो here we can write two. Two में से जब यहाँ कोई एक रख दिया जाएगा तो यहाँ सिर्फ एक बचेगा, तो इसको फिल करने के लिए सिर्फ एक चॉइस है, मतलब चॉइस है ही नहीं है बेसिकली। हमें सारे ब्लैंक्स भरना है तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सर यहाँ पर भी क्या आया बेटा, five into four into three into two into one, यानी five factorial, that is five four twenty, sixty, one twenty. Sir यहाँ पर भी वन ट्वेंटी लेट वर्ड्स आ जाएंगे starting with C, one twenty words starting with C, ठीक है, done sir, starting with C. तो बेटा एक दो तीन चार पांच, हमें रचित की पोजीशन पता करनी है। ये जो शब्द है ना इसकी रैंक क्या होगी, आर से शुरू होगा। नंबर वन सर, ए से शुरू होने वाले कितने शब्द हैं? 120। सी से शुरू होने वाले कितने हैं? 120। बेटा एच से और आई से भी शुरू होने वाले वर्ड 120 ही होंगे। तो हम क्या लिखेंगे, सिमिलरली, सिमिलरली ध्यान से सुनना जी sir, similarly words starting with the letter, starting with letter, ठीक है, starting with letter uh, H and I, H and I are also 120 120 each, ठीक है। मतलब अब तो मैं बताता हूं क्लियर कट, समझना बात को। ए से शुरू होने वाले कितने शब्द हैं सर? 120 शब्द हैं। सी से शुरू होने वाले 120 वर्ड्स हैं। एच से शुरू होने वाले 120 वर्ड्स हैं। आई, आई से शुरू होने वाले 120 ही वर्ड्स हैं, ठीक है सर। तो ए से शुरू होंगे पहले, पहले वो सारे वर्ड्स लिखे जाएंगे डिक्शनरी के हिसाब से, फिर सी से शुरू होने वाले लिखे जाएंगे डिक्शनरी के हिसाब से, फिर एच से शुरू होने वाले लिखे जाएंगे, फिर आई से शुरू होने वाले लिखे जाएंगे, और तब जाके आर की बारी आएगी। जो हमें रचित वर्ड ढूंढना है वो आर से शुरू होता, लेकिन इस वर्ड से पहले ए से आने वाले 120 शब्द आ जाएंगे, इससे आने वाले 120 आ जाएंगे, इससे, इससे तो टोटल 480, यानी टोटल ध्यान से सुनना, टोटल 480 वर्ड्स आ चुके होंगे, 480 वर्ड्स आ चुके होंगे। काहे के पहले? Before words starting with R, before words starting with R. R से शुरू होने वाले शब्द जो भी हैं, वो सबसे पहला जो आर से शुरू होने वाला शब्द होगा उसके पहले उसके पीछे 480 शब्द लिखे होंगे स्टार्टिंग विद आर, ठीक है। तो सर अब अपन आर पे पहुंच गए कि भैया ए से स्टार्ट होने वाले जो शब्द बनेंगे वो है 120।
ए के बाद जो है सी से बनेंगे वो है 120, फिर एच से बनने वाले 120, फिर आई, आपको बता दिया 120 कैसे आ रहे हैं, ठीक है, डन। अब आर से बनने वाले शुरू हो जाएंगे कब, 480 के बाद, यानी 481 जो भी होगा ना, 480 फर्स्ट नंबर वो आर से शुरू होगा। अच्छा, आर से अगर मैं आपसे कहूं, आर से बनाओ जरा, try to form a word with R, तो सबसे पहले 1 2 3 4 5 6, सबसे पहले यहां तो भैया 6 शब्द का हमको 6 लेटर का वर्ड बनाया, तो आर तो फिक्स हो गया, ठीक है सर। अब आर अगर फिक्स हो गया तो आर को तो भूल जाओ। अब अल्फाबेटिकल ऑर्डर के हिसाब से बताओ कौन आएगा सबसे पहले, क्योंकि भैया डिक्शनरी अल्फाबेट, अ, फॉलो करती है। तो सर आर तो भूल गए, अब सबसे पहले बताओ कौन सा आएगा इनमें। सर सबसे पहले ए आएगा, क्योंकि ए, अ, अल्फाबेट में सबसे पहले आता है, फिर, फिर सी एच आई टी, फिर सी एच आई टी, ये तो रचित हो गया, इसी को तो ढूंढ रहे थे अपन। आर से शुरू होने वाला इस कंडीशन में सबसे पहला शब्द जो डिक्शनरी में आएगा वो रचित होगा, मतलब 480 शब्द तो आ ही चुके हैं जो ए से शुरू होंगे, सी से, एच से, आई से। अब आर से जैसे ही सबसे पहला जो वर्ड बनेगा इन कंडीशन के हिसाब से कहां चला गया यार, सबसे पहला शब्द जो शुरू होगा आर से इन दिए हुए लेटर्स के अकॉर्डिंग वो रचित ही होगा, मतलब 480 शब्द हो चुके हैं, 480 पीछे इसके 480 हो चुके हैं, और ये एक और ये फर्स्ट यानी कि 480 फर्स्ट नंबर ये वर्ड होगा। आंसर आ गया रचित क्या होगा सर, 480 फर्स्ट, दो चार सौ अस्सी तो पीछे है आर से शुरू होने वाले। अब मैंने कहा चलो यार आर से सबसे पहला शब्द कौन सा आएगा, तो रचित हो गया। दूसरा कौन सा आएगा, दूसरे में कुछ नहीं होता है सर, बस टी यहां आ जाता है, आई यहां आ जाएगा, है ना, तो ये हो गया। हमें तो रचित ढूंढना था, तो हमारा आंसर आ गया 480 फर्स्ट रैंक है इस पर्टिकुलर लेटर की। चलो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, और देखते हैं सर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 3 क्या है। इसको मैं इरेज कर रहा हूं जी सर, ये क्वेश्चन नंबर 3 है। A candidate is required to answer 7 questions out of 12 questions which are divided into 2 groups, each containing 6 questions. He is not permitted to attempt more than 5 questions from either group. Find the number of the different ways of doing question. देखो सिंपल सी बात है, यहां पर एक, अ, कैंडिडेट है, उससे कहा गया कि एक काम करो तुम, तुम, अ, टोटल 12 क्वेश्चंस दिए। अब 12 क्वेश्चंस जो है ना, 6-6 क्वेश्चंस ग्रुप में डिवाइड है। ध्यान से सुनना जी सर, ये एक ग्रुप हो गया, ये दो ग्रुप हो गया, बी ग्रुप, ठीक है सर। टोटल क्वेश्चंस कितने दिए बेटा, यहाँ 6 क्वेश्चंस दिए, ठीक है, ध्यान से सुनना, 6 क्वेश्चंस आर हियर, है ना। टोटल 6 क्वेश्चंस इधर है, 6 क्वेश्चंस वहां है, तो क्वेश्चंस कितने हो गए टोटल सर, टोटल हमारे 12 क्वेश्चंस हो गए, ठीक है।
अब उसको जो है सात क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। कंडीशन ये है कि वो यहां पांच से ज्यादा नहीं कर सकता, यहां भी पांच से ज्यादा अटेम्प्ट नहीं कर सकता। मतलब मेरी बात समझो, टोटल कितने करना है, सेवन क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। टोटल सेवन क्वेश्चंस उसको अटेम्प्ट करना है। यहां पांच से ज्यादा नहीं करेगा, यहां भी पांच से ज्यादा नहीं करेगा। ध्यान से सुनो जी सर, तो एक काम करते हैं यार, चलो मान के चलो पांच क्वेश्चंस उसने यहां आंसर दे दिए, तो यहां बचे दो क्वेश्चंस देगा यहां से आंसर। भाई सात देना है ना टोटल, फाइव और टू सेवन। अच्छा सिक्स दे सकता है क्या? नहीं दे सकता, पांच से ज्यादा नहीं दे सकता किसी भी ग्रुप में। तो यहां अगर चार क्वेश्चंस के आंसर दिए तो यहां तीन क्वेश्चंस के आंसर देने पड़ेंगे इस ग्रुप से उसको, फोर और थ्री सेवन। हाँ सर, अगर यहां थ्री क्वेश्चंस के आंसर देने हैं तो यहां कितने देने पड़ेंगे सर? थ्री और फोर क्वेश्चंस के आंसर देने पड़ेंगे, थ्री और फोर सेवन। यहां अगर टू क्वेश्चंस के आंसर देने हैं तो यहां उसको कितने देने पड़ेंगे सर? टू और सेवन फाइव, तो फाइव क्वेश्चंस के आंसर देने पड़ेंगे। अब यहां अगर उसने वन क्वेश्चन का आंसर दिया तो यहां बेटा उसको टोटल सेवन यानी सिक्स क्वेश्चंस के आंसर देने पड़ेंगे, पर यह अलाउड ही नहीं है। किसी भी ग्रुप में वो पांच क्वेश्चन से ज्यादा अटेम्प्ट नहीं कर सकता, सिक्स क्वेश्चन में से सिक्स क्वेश्चन अटेम्प्ट वो नहीं कर सकता, ये कट जाएगा। तो हमारे जो कॉम्बिनेशन बने वो यही है, ध्यान से सुनना, हमारे जो कॉम्बिनेशन बने वो यही है। That means what I am saying is, या तो वो पांच यहां से करके दो यहां से कर ले, या फिर वो, ध्यान से सुनना बेटा, मैं आराम से बात कर रहा हूं कि अपने फर्स्ट फर्स्ट वाले ग्रुप में से उसने क्या करा, फर्स्ट ग्रुप में से पांच क्वेश्चन के सही जवाब दे दिए उसने, सही दिए या नहीं दिए वो बात की बात है, पर हाँ पांच में से पांच क्वेश्चन के उसने आंसर दे दिए वहां। तो दूसरे ग्रुप में से कितने के देगा बेटा? <clears throat> दूसरे ग्रुप से सर वो अटेम्प्ट करेगा, ध्यान से सुनना बेटा, दो है ना, दूसरे में से दो का अटेम्प्ट करेगा सर वो। अब देखो सिंपल सी बात मैं तुमको बताता हूं, ध्यान से सुनना, बात कॉम्बिनेशन की हो रही है बेटा, यहाँ अरेंजमेंट्स नहीं है, यहाँ कॉम्बिनेशन है। ये कॉम्बिनेशन बना रहे हैं अपन, फाइव प्लस टू एक कॉम्बिनेशन हो गया, फोर प्लस थ्री दूसरा कॉम्बिनेशन हो गया, these are combination, try to understand, ठीक है सर। तो समझना बात को, पांच क्वेश्चन आउट ऑफ सिक्स, ये पहली वाली की बात कर रहा हूं मैं, फाइव क्वेश्चंस आउट ऑफ सिक्स, ठीक है, पांच आउट ऑफ सिक्स, तो बेटा सिक्स सी फाइव टोटल में से पांच क्वेश्चंस, ठीक है। अच्छा, या फिर या फिर या फिर मतलब पांच क्वेश्चंस अगर कर लिए तो फिर उसको बी वाले में से टू करना पड़ेंगे, यानी छह में से दो, तो सर सिक्स सी टू। और मल्टीप्लाई क्यों लगेगा? क्योंकि भैया ये करना है और ये भी करना है, तभी तो टोटल सेवन बनेगा, ठीक है। तो कहने का मकसद ये है कि भैया छह क्वेश्चंस में से पांच कर लिए उसने, सिक्स सी फाइव, सिक्स में से फाइव, ठीक है सर, एंड छह में से टू कर लिए दूसरे ग्रुप में, सिक्स सी टू, दोनों ही अटेम्प्ट करने पड़ेंगे भाई, फाइव एंड टू दोनों, तभी सेवन बनेंगे। अच्छा, या फिर या फिर अब मैं बोल रहा हूं या या फिर भाई ये वाला कॉम्बिनेशन पसंद नहीं आ रहा तो ये आएगा, और जैसे ही मैंने बोला या फिर बेटा प्लस लग जाएगा, अब प्लस लग जाएगा, समझे क्या? समझे क्या? नहीं समझे? अब प्लस लग जाएगा।
ठीक है, या फिर फोर कर ले सिक्स में से, कितने कर ले सर, फोर कर ले सिक्स में से, भाई six C four, six C four, four कर ले सिक्स में से और थ्री कर ले सिक्स में से, और का मतलब है मल्टीप्लाई, थ्री कर ले सिक्स में से, सिक्स सी थ्री, है ना। या तो ये कॉम्बिनेशन पसंद आ जाए कि भैया शुरू में फर्स्ट में फर्स्ट वाले ग्रुप में छह में से मैंने पांच कर लिया और दूसरे वाले में से छह में से दो कर लिया, तो टोटल पांच और दो सात हो गए मेरे। और अगर मैं पांच नहीं करना चाहता हूं तो मैं चलो एक काम करता हूं, पहले छह वाले में से चार कर लेता हूं, दूसरे छह वाले में से तीन कर लेता हूं। अच्छा ये भी पसंद नहीं आ रहा है सर, तो क्या करेंगे, फिर से प्लस लगाओ, और का मतलब होता है प्लस, और या तो ये कॉम्बिनेशन या फिर ये कॉम्बिनेशन या फिर ये कॉम्बिनेशन। अब और की बात हो रही है, क्या है सर, थ्री आउट ऑफ सिक्स, है ना। या तो मैं फर्स्ट ग्रुप में सिक्स में से थ्री कर लूं sir, and and four out of six, six में से फोर कर लूं सर, क्लियर है। और अगर ये भी पसंद नहीं आ रहा है, ये भी भाई मजा नहीं आ रहा है, this is also not coming कि सर मैं इतने भी अटेम्प्ट नहीं कर पा रहा हूं, तो एक काम करते हैं अपन फर्स्ट वाले ग्रुप में से दो क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लेते हैं, फर्स्ट वाले में से सिक्स सी टू और दूसरे वाले में से सिक्स सी फाइव कर लेते हैं, फाइव। ये बना बेटा, ये हमारा सॉल्यूशन है, ये हमें आंसर देगा हमारे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का, ठीक है। एनसीआर का फॉर्मूला आपको पता होगा बेटा, एनसीआर का फॉर्मूला क्या होता, n factorial upon n minus r factorial into r factorial, ये होता है, ठीक है। डन है? हाँ सर डन है। आगे देखते हैं, ध्यान से सुनना। Six C five, six C two, six C five, six C two, तो कुल मिला के जो जीशान सर बोलना चाहते हैं वो ये है कि भैया ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट तो बिल्कुल सेम है, देख लो ना, बिल्कुल सेम है। तो अपन क्या लिख सकते हैं, अपन लिख सकते हैं two times six C five into six C two. Done sir, इन दोनों को कह दिया टू टाइम्स है भैया, ऐड है। अब बेटा ये दोनों भी सेम है, देखो six C four into six C three, six C four into six C three same है। तो सर अपन क्या लिखेंगे, प्लस ये दोनों भी लिख देंगे बेटा two times six C four into six C three. Done है? हाँ सर, ये एक हो गया, ये दूसरा हो गया, इन दोनों में से टू कॉमन ले लो। तो सर हमने टू कॉमन ले लिया, ब्रैकेट सर ये आ गया six C five into six C two plus six C four into six C three, bracket close. ये सॉल्व करना है अपन को, थोड़ा छोटा कर दिया देखा जाए तो, और कोई बात नहीं है उसमें खास, ठीक है। तो बेटा इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। सिक्स सी फाइव क्या है, six C five, six C five, six factorial upon six C five, six minus five factorial यानी one factorial into r factorial यानी फाइव फैक्टोरियल, ठीक है। सिक्स सी फाइव ये आएगा, सिक्स सी फाइव, यहां सिक्स, यहां फाइव, यहां सिक्स, यहां सिक्स, यहां फाइव, यहां फाइव, तो sir six factorial upon five factorial आएगा ये, six factorial upon five factorial, है ना। देखो भाई वन फैक्टोरियल तो वन ही होता है, ठीक है sir. Next six C two, सिक्स सी टू, यहां सिक्स, यहां टू, यहां सिक्स, यहां सिक्स, यहां two, six minus two four, यहां टू, ठीक है। Six C two, six factorial, six minus two factorial यानी फोर फैक्टोरियल, यहां टू फैक्टोरियल। क्लियर है? हाँ सर। तो ये आएगा बेटा into six factorial in upon four factorial into two factorial plus six C four. चलो सर सिक्स सी फोर, तो sir six C four, six factorial upon six minus four यानी टू फैक्टोरियल और ये फोर फैक्टोरियल, तो ये आएगा सर, ठीक है, done. Six C four, six factorial, ठीक है, upon two factorial into four factorial. Six C three, six C three, six C three, six factorial बेटा, एन फैक्टोरियल मतलब six factorial, six minus three factorial यानी three factorial, three factorial, R three है सर, ठीक है। तो six factorial upon three factorial into three factorial, three factorial into three factorial bracket close. तो ये हो गया बेटा हमारा पूरा का पूरा सॉल्व। आंसर लाते हैं अब, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। तो सर सिक्स अपॉन फाइव फैक्टोरियल बेटा सिक्स होगा, सिक्स इंटू फाइव फैक्टोरियल लिखेंगे सिक्स अपॉन फाइव फैक्टोरियल को, और फाइव फैक्टोरियल है नीचे, इससे ये कट जाएगा, तो ये वाला पार्ट सिर्फ सिक्स आया, ठीक है, डन सर। तो ये सिक्स आया, ब्रैकेट लगा के बेटा पीछे टू लगा देंगे, ठीक है, plus plus six factorial upon four factorial. देखो सिक्स फैक्टोरियल को मैंने लिखा six into five into four factorial, है ना, four factorial into two factorial, four factorial को ऐसे ही लिखो, टू फैक्टोरियल इज बेटा टू इंटू वन, काटा पीटी करते हैं, फोर से फोर गया बेटा, इससे ये गया टू थ्री जा थ्री फाइव जा फिफ्टीन, बेटा यहाँ फिफ्टीन आएगा। डन है? हाँ सर डन है। इसको हटाओ। अच्छा ये दोनों बिल्कुल सेम है, अगर ये भी फिफ्टीन आया तो ये भी फिफ्टीन आएगा, बिल्कुल सेम है। तो सर हम यहां पर भी प्लस का फिफ्टीन लिख देते हैं बेटा। Six factorial upon three factorial, देखो six factorial can be written as six into three, six into five into four into three factorial. नीचे three factorial can be written as three into two into one, और एक और थ्री फैक्टोरियल है उसको ऐसे ही लिख के काटा पीटी करेंगे दोस्त जल्दी से। तो सर थ्री फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल गया, थ्री टू जा सिक्स से सिक्स गया, फाइव फोर जा ट्वेंटी प्लस का ट्वेंटी, डन। यस सर कैलकुलेट करते हैं, फिफ्टीन फिफ्टीन थर्टी, थर्टी ट्वेंटी बेटा fifty, fifty six into two, two into fifty six बेटा आंसर आएगा वन वन टू। आंसर क्या आएगा? One one two. This is our answer. जल्दी से देख लो, we are having our answer one one two ways. जल्दी से देख लो, we are done with this question. और फिर चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। कितना आ रहा है आंसर सर? हमारा आंसर आ रहा है वन वन टू। एक सेकंड रुको जरा, अरे अपन ने बीच में प्लस लगा दिया यार, अपन ने बीच में प्लस लगा दिया जबकि इन दोनों के बीच में मल्टीप्लाई था। तो ये हटाओ, इन दोनों के बीच में मल्टीप्लाई, इन दोनों के बीच में मल्टीप्लाई था, ठीक है। तो these are in multiplication, these are in multiplication. 15 six are 90, ठीक है सर, प्लस ये 15 टू ज़ा 30 यानी 300 इंटू टू, ठीक है। तो ये आएगा 2 इंटू थ्री नाइनटी, ठीक है सर जी। तो ये आंसर आ गया 780 आई गेस, हाँ बिल्कुल सही, अब सही है, ठीक है, 780। ये थोड़ा सा प्लस माइनस का ध्यान रखना बेटा। ये पूरा एक कॉम्बिनेशन है। ये कॉम्बिनेशन कह रहा है आपसे कि यार एक काम करो, पांच कर लो छह में से और दो कर लो छह में से, भाई पांच कर लो छह में से और दो कर लो, तो ये एक कॉम्बिनेशन हो गया। अच्छा ये समझ में नहीं आ रहा तो चलो एक काम करते हो, और ओ आर और का मतलब है चलो छोड़ो इसको सर, ये कर लो, पहले वाले, अ, पहले वाले ग्रुप में से चार कर लो भैया छह में से, और दूसरे वाले ग्रुप में तीन कर लो छह में से, तो चार और तीन सात हो जाएंगे। अच्छा ये पसंद नहीं आ रहा, ये, ये पसंद नहीं आ रहा, ये देख लो। तो सब चॉइसेस होती हैं कि ये नहीं ये देख लो, चलो ये समझ में नहीं आ रहा, ये देख लो, ये समझ में नहीं आ रहा, ये देख लो, तो बीच में प्लस लगता है, है ना। और जब लग जाता ना और, तो प्लस आएगा। ये और ये दोनों करना है, दोनों करना है सर, भाई पांच भी अटेम्प्ट करना है, दो भी अटेम्प्ट करना है, तो मल्टीप्लाई आएगा इन दोनों के बीच में। ये पूरा एक ग्रुप, दो तीन चार, चार ग्रुप्स बन गए थे अपने, ठीक है, डन सर। चलते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पे। I am erasing this. ये रहा question number four. Out of 18 points in a plane, no three are in the same line except 5 points which are collinear. Find the number of the lines that can be formed joining the points. इसको रीड करो, फोर्थ क्वेश्चन अभी अपन जल्दी से इसको फिनिश करते हैं। देखो भाई अब ये क्वेश्चन है, out of 18 points in a plane, no three are in a same line. अब देखना जैसे 18 पॉइंट्स की बात कर रही है तो जैसे एक पॉइंट, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, ऐसे 18 पॉइंट्स हैं। अभी सर्किल है जैसे भी हो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ 18 पॉइंट्स हैं और इनमें से कोई भी पॉइंट, कोई भी 3 पॉइंट सीधी लाइन पे नहीं है। मतलब कोई भी 3 पॉइंट्स लगातार एक लाइन पर नहीं आ रहे। मतलब 3 पॉइंट्स अगर तीनों एक ही लाइन पर आ जाए कोलिनियर कहलाते ना, तो 3 पॉइंट्स आर नॉट कोलिनियर। हाँ 2 पॉइंट्स कभी भी कर दो, जैसे ये है, ठीक है, आ, आ, और भी बनाऊंगा मैं अभी। Out of 18 points in a plane, no three are in a same line except 5 points which are collinear. 5 points हैं जो कोलिनियर हैं, वो एक ही लाइन पर आ रहे हैं। 1 2 3 4, ये हो गए 4 और ये हो गए 5, ठीक है। <clears throat> तो इनका ये कहना है कि ये 5, देखिए ना ध्यान से सुनना, ये पांचों को मैंने एक सीधी लाइन पे रख लिया, 1 2 3 4 5, ये 5 पॉइंट्स एक सीधी लाइन पे आ रहे हैं। इनके अलावा अब आपको कोई भी 3 पॉइंट्स ऐसे नहीं मिलेंगे जो सीधी लाइन पे आ रहे हो, ठीक है। जैसे इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ोगे तो एक लाइन बन जाएगी, ये जोड़ोगे तो एक लाइन बन जाएगी, इनको ज्वाइन करोगे तो एक लाइन बन जाएगी। थोड़ी सी टिल्टेड है, याद रखना, नहीं तो आपको सर ये तो सीधी बन गई, देखो, अरे बन जा भाई, ये बन गई, ये बन गई, ये बन गई, ये बन गई, ये लाइंस बनेंगी, दो पॉइंट्स की मदद से लाइंस बनेंगी। वो ये कह रहे हैं कि पांच ऐसे पॉइंट्स हैं जो सीधा कोलिनियर हैं, इनके अलावा पांच पॉइंट्स के अलावा अब आप कोई भी ऐसे थ्री पॉइंट्स नहीं ढूंढ पाओगे इन अठारह पॉइंट्स में जिनमें जो सीधी लाइन पर आ रहे हो। मैं क्लियर कट अगर बिल्कुल प्योर हिंदी में बोलूं तो भैया 18 पॉइंट्स हैं, 18 पॉइंट्स में से पांच पॉइंट्स ऐसे हैं जो सीधे लाइन पर आ रहे हैं, इनके अलावा बाकी आप कोई भी ऐसे तीन पॉइंट्स ढूंढ के दिखा दो जो तीनों एक ही लाइन पे आ रहे हो, नहीं मिलेंगे। ये कंडीशन दी गई है। Done sir, yes sir. अब कह रहे हैं वो फाइंड, ध्यान से सुनना जी sir, find the number of lines that can be formed joining the points. Number of lines that can be formed joining the points. देखो बात नंबर एक, पहली बात तो क्लियर सुन लो कि दो पॉइंट्स की मदद से अपन एक लाइन बना पाते हैं, है ना। किसकी मदद से सर? दो पॉइंट्स की मदद से एक लाइन बन जाती। 18 पॉइंट्स हैं हमारे पास, क्या है सर? 18 पॉइंट्स है, ध्यान से सुनना जी सर। तो 18 पॉइंट्स में से हमें, ध्यान से सुनना, 18 पॉइंट्स है, ठीक है सर, दो पॉइंट से एक लाइन बनती है, ठीक है सर। बताओ अरेंजमेंट है कि कॉम्बिनेशन है? कॉम्बिनेशन है सर, भाई कंबाइन कर रहे हैं ना अपन, तो इसको जोड़ दो, उसको जोड़ दो, ऐसा कर दो, कॉम्बिनेशन है सर, सही बात है। <clears throat> ध्यान से सुनना, 18C2 ये क्यों है सर? 18C2 क्यों है भैया? 18 पॉइंट्स हैं, उसमें से दो पॉइंट्स हमें एक लाइन बना के दे रहे हैं, तो दो पॉइंट्स का मतलब है हमारे लिए चीज, हमारे लिए जो चीज इंपॉर्टेंट है वो है लाइन। लाइन हमें दो पॉइंट से मिल रही है, 18 पॉइंट है, ठीक है सर, ध्यान से सुन लो। हाँ सर, तो ये तो होगा टोटल लाइन। आगे सुनते जाओ, क्या सर, क्या सर? अरे भैया पांच पॉइंट्स जो हैं, ध्यान से सुनना, पांच पॉइंट्स जो हैं वो सीधी लाइन बना रहे हैं, मतलब उसमें ऐसे पॉइंट्स हैं जो रिपीटेड हैं। मैं क्या बोला देखो, एक दो तीन चार पांच, अगर मैं कहूं कि ये सीधी लाइन बना रहे हैं, ठीक है, तो मैंने जो ये 18 पॉइंट से कैलकुलेशन करी, एक सेकेंड, मैंने जो 18 पॉइंट्स लिए, 18 पॉइंट्स में ये पांच भी शामिल थे ना? हाँ सर पांच भी शामिल है, पर इन पांच में ध्यान से सुनना रिपीटेड लाइंस बन रही हैं। कैसे रिपीटेड लाइंस बन रही है देखो, यहां से यहां एक, हाँ सर चलो, यहां से यहां दो, यहां से यहां दो, यहां से यहां तीन, यहां से यहां चार, फिर यहां से यहां पांच, यहां से यहां छह, यहां से यहां सात। तो सर ये रिपीटेड लाइंस तो इसमें भी होंगी। हाँ यार, तो ये हटानी पड़ेंगी, ये हमें हटानी पड़ेंगी, ठीक है सर। तो माइनस करेंगे, क्या माइनस करेंगे सर? पांच पॉइंट से बनने वाली दो पॉइंट से बनने वाली लाइन, पांच पॉइंट्स हैं, दो पॉइंट से बनने वाली लाइन हमने माइनस कर दी, ठीक है सर। एक पूरी की पूरी लाइन ले लो, कौन सी लाइन ले लो? पांच पॉइंट्स की एक लाइन बन रही है ना पूरी पूरी, हाँ सर, तो वो भी ले लो सर, वो ले लेते हैं अपन पूरी एक। ये हमारा आंसर आ गया, ये हमारा आंसर आ गया कि 18 पॉइंट्स की मदद से दो दो पॉइंट से बनने वाली लाइंस हम बना सकते हैं, 18C2, हाँ सर।
फिर इन्हीं लाइंस में 18C2 में ध्यान रखना, हमने 18C2 में उन लाइंस को भी काउंट कर लिया जो रिपीटेड लाइंस हैं। अब रिपीटेड लाइंस कौन सी हैं सर जी बताओ? रिपीटेड लाइंस है सर जी 5C2, मतलब पाँच पॉइंट्स से जो सीधे सीधी एक लाइन पे आ रहे हैं वो, और सीधी एक लाइन बन रही भैया पाँच पॉइंट्स की, वो भी ऐड करनी है प्लस वन। क्लियर है? हाँ सर, बस अब इसको सॉल्व कर दो, आंसर आ जाएगा। ठीक है, डन सर। तो एनसीआर का फॉर्मूला आपको पता ही है। एनसीआर क्या होता है सर? एनसीआर होता है अपना n factorial upon n minus r factorial into r factorial. ठीक है, तो NCR n factorial upon n minus r यानी 16 फैक्टोरियल इंटू आर फैक्टोरियल यानी 2 factorial minus five C two, five factorial upon five minus two यानी कि बेटा three factorial into r factorial मतलब टू फैक्टोरियल प्लस का वन। ठीक है, डन सर। चलो शुरू करते हैं। तो बेटा 18 फैक्टोरियल को अपन लिख सकते हैं 18 into seventeen into sixteen factorial, ठीक है, upon 16 factorial into 2 factorial, 2 is बेटा 2 इंटू 1। ठीक है, यहां हम कैंसिलेशन कर देंगे, 16 फैक्टोरियल से 16 का गया, ये गया 9 टाइम्स। ठीक है सर, आगे चलते हैं। माइनस 5 फैक्टोरियल को we can write 5 into four into three, three नहीं sir, 3 factorial upon 3 factorial into 2 factorial, 2 factorial है बेटा 2 इंटू 1। डन। हाँ सर, 3 फैक्टोरियल 3 फैक्टोरियल गया, इससे ये 2 टाइम्स गया, प्लस का 1। कैलकुलेशन 17 नाइन जा 153, ठीक है, done sir. Minus five ten जा फाइव टू जा टेन प्लस वन, तो 144 आंसर, 144 आ गया बेटा। ठीक है, so these are the points, ये हमारे 144 लाइंस बनाएँगे। क्लियर है क्या? हाँ सर क्लियर है। 144 is the total number of the straight lines which can be made with the given condition. आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर 5, इसको इरेज करो सर। ये रहा fifth question. We wish to select 6 persons from 8, ठीक है, but if the person A is chosen then B must be chosen. In how many ways can selections be done? देखो चूजिंग का क्वेश्चन है, कॉम्बिनेशन की बात हो रही है, है ना भैया। चूज करो, एडजस्ट करो या आप अरेंजमेंट करो, नहीं, चूजिंग, चूजिंग का मतलब है कलेक्शन या सिलेक्शन का मतलब होता है कॉम्बिनेशन। क्वेश्चन हमारा कॉम्बिनेशन का है, ठीक है सर। अब इन्होंने ये कहा कि 8 लोगों में से 6 लोग सेलेक्ट करने हैं, ठीक है, लेकिन कंडीशन ये है कि अगर ए को चूज किया तो बी भी आएगा और ए को चूज नहीं किया ध्यान से सुनना, if A is chosen B is also chosen. अगर ए आया तो बी भी आएगा, लेकिन क्या यहां पर यह लिखा कि अगर ए नहीं आया तो बी भी नहीं आएगा? ऐसा तो नहीं लिखा सर। तो दो कंडीशन बनेंगी बेटा, क्या? केस वन, सर दो केसेस बनेंगे। केस वन का भैया क्या sir, A is chosen, A को हमने चूज कर लिया, और अगर ए आया तो बी भी आएगा, तो B is also chosen, B is also chosen. अब ये दोनों तो आ गए सर, हमें टोटल कितने सेलेक्ट करने थे? छह, छह में से दो तो आ गए ना, हाँ सर। टोटल आठ, ध्यान से सुनना, छह सेलेक्ट करने थे, कितने में से? आठ में से दो तो हमने सेलेक्ट कर लिए सर, तो अब हमें कितने सेलेक्ट करने हैं बेटा? चार। दो सेलेक्ट कर लिए तो आठ तो बचे नहीं, अब छह बचे सर, तो अब हमें छह में से चार सेलेक्ट करना है। केस वन में अगर ए को चूज कर लिया तो बी भी आएगा, तो दो तो सेलेक्ट हो गए, इनकी क्या बात करें अब अपन, दो तो सेलेक्ट हो गए। तो अब बात करनी है कि भैया छह सेलेक्ट करने थे जिसमें से दो तो आ गए, बचे चार, तो चार सेलेक्ट करना है, आठ में से नहीं, आठ थोड़ी ना है अब, आठ में से दो तो हट गए भैया, दो तो आ चुके हैं, तो छह में से चार सेलेक्ट करना है। तो बेटा इसका केस क्या बनेगा? सिक्स सी फोर। क्या बनेगा बेटा? सिक्स सी फोर, है ना, सिक्स में से फोर लोग सेलेक्ट करना है, ठीक है सर। नेक्स्ट, अच्छा अगर ये नहीं करना है, ये केस नहीं आ रहा है तो अपन और लिखते हैं सर, और या फिर केस नंबर टू क्या बनेगा सर, जल्दी से देखते हैं केस नंबर दो। अब केस नंबर टू पता क्या है, ए सेलेक्ट नहीं हो रहा है, A is not chosen, A is not chosen, A हमारा सेलेक्ट नहीं हो रहा है, तो ए तो डिस्क्वालीफाई हो गया। अभी एक भी सेलेक्ट नहीं हुआ, ए सेलेक्ट नहीं हुआ, बस ए गया। ए के जाने से, ए के हटाने से बी हट जाएगा, ऐसा नहीं लिखा क्वेश्चन में। हाँ, अगर ए हट गया, हमें टोटल कितने सेलेक्ट करने हैं बेटा, सिक्स परसेंट सेलेक्ट करने हैं आउट ऑफ एट। पर सर क्लियर बोल दिया गया कि ए को हमें सेलेक्ट नहीं करना है, ए को हटाओ, तो टोटल कितने, एट नहीं है अब, अब टोटल एट नहीं है सर, अब कितने हैं टोटल बेटा, अब टोटल हमारे सेवन बचे। समझ गए, ए को हमें लेना ही नहीं है, हमने पहले डिसाइड कर लिया, तो टोटल हमारे लिए अब एट है ही नहीं है, एट कहां बचे भाई, सिक्स सेलेक्ट करने, एक भी सेलेक्ट नहीं हुआ अभी, सिक्स सेलेक्ट करना है सेवन में से, तो इसका क्या केस बनेगा, सेवन में से सिक्स सेलेक्ट करना है, सेवन सी सिक्स। अब जब और आ जाता है तो बीच में प्लस लगता है बेटा, आपको तो पता है, आप पढ़े लिखे हो भैया, होशियार बच्चे हो, तो हमारा आंसर आएगा six C four plus plus seven C six, seven C six. बात समझ में आ गई? यस सर, सॉल्व कर दो बेटा, आंसर आ जाएगा। तो सिक्स एनसीआर का फॉर्मूला पता है ना, एनसीआर फॉर्मूला होता है sir N factorial upon N minus R factorial, ठीक है sir, N minus R factorial into R factorial. Done है? हाँ सर डन है। कर लेते हैं बेटा, एन यानी six factorial upon six minus R यानी फोर, तो ये टू फैक्टोरियल हो जाएगा, इंटू आर फैक्टोरियल मतलब four factorial plus N factorial upon n minus r factorial into r factorial. Done है? हाँ सर, चलो सॉल्व करते हैं इसको, आंसर लाते हैं बेटा। हाँ तो सर जी ये सिक्स फैक्टोरियल को हम लिखेंगे six into five into four factorial upon बेटा two into four factorial, two factorial तो टू इंटू वन होता है, into four factorial plus seven factorial को हम लिखेंगे seven into six factorial upon six factorial, है ना। वन फैक्टोरियल तो वही वन ही होता है। ये कट जाएगा, ये कट जाएगा। What do we have, we have बेटा इसको थ्री से फाइव थ्री जा फिफ्टीन, या फिफ्टीन है, प्लस का बेटा वहां सेवन है, आंसर आया ट्वेंटी टू, आंसर आया ट्वेंटी टू। जल्दी से देख लो, we are done with fifth question also. Answer क्या आ गया बच्चों हमारा फिफ्टी टू। कोई दिक्कत, कोई समस्या? नो दिक्कत, नो समस्या। ट्वेंटी टू आंसर आया, मैं फिफ्टी टू बोल रहा था क्या? ठीक है, डन है सर। चलो भाई, तो यहां अपन इसको इरेज करते हैं और यहां पर हमारा क्वेश्चन फाइव तक कंप्लीट हो गया है। So we are done with this session को लाइक कर देना और परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन को अच्छे से पढ़ो, Magnet Brains पर पढ़ो, बढ़िया तरीके से Magnet Brains पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है। <coughs> Sorry, hundred percent free of cost high quality educational videos of K twelve, यानी किंडरगार्टन से लेकर class twelve CBSE board English medium के सारे सब्जेक्ट्स की full proof hundred percent free of cost guaranteed वाली पढ़ाई जो आपको अपने एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करने में पूरी मेहनत कराएगी, पूरी आपको हेल्प कराएगी। इसी के साथ हमारे जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, जो दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान, इन पांच स्टेट बोर्ड्स के जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं ना, जो क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्थ वाले हैं, वो बच्चे भी पढ़ सकते हैं हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जाकर, क्योंकि वहां पर हमारी एक अलग डेडिकेटेड टीम है जो हमारे हिंदी मीडियम वाले प्यारे बच्चों को पूरी तरह से अच्छी तरह से पढ़ा रहे हैं। सारे सब्जेक्ट्स की पूरी पूरी नॉलेज दी जा रही है, पूरा कोर्स कंप्लीट कराया जाता है हिंदी मीडियम चैनल पर भी। नोट्स अब मैं, मैं आपको क्लियर बताऊं कि नोट्स के लिए आपको हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट करनी होगी। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com, कुछ ऐसी आपको वेबसाइट का इंटरफेस दिखेगा। तो Magnet Brains डॉट कॉम जैसे ही आप टाइप करोगे तो वेबसाइट खुल जाएगी। ग्रैब ई नोट्स पे क्लिक कर देना, वहां जाकर अपना मीडियम सेलेक्ट कर लेना, इंग्लिश मीडियम या हिंदी मीडियम। फिर आपको क्लास सिक्स से class twelve English and Hindi medium दोनों के ही सारे सब्जेक्ट्स के पीडीएफ फॉर्मेट में नोट्स मिल जाएंगे, जो आपको बहुत ज्यादा मदद करने वाले हैं, एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए हैं, तो आप बिल्कुल आंख बंद करके भरोसा कर सकते हैं उन परफेक्ट नोट्स पर। जल्दी मिलेंगे, take care, happy learning, bye.